दोस्तों आज जो मुवी में आपके लिए लेकर आया हूँ वो कई सारे देशों में बेन है लेकिन एनिहाओ मुझे ये मुवी मिल ही गई इसके बारे में ना तो इंटरनेट पर डिटेल्स अवेलेबल है और ना है किसी प्लेटफॉर्म पर लेकिन आप सभी को इस वीडियो म में इस मुवी का पूरा एक्स्पिनेशन मिलेगा तो चलिए आगे बढ़ते हैं वीडियो में मुवी के फर्स्ट सीन में एक लड़की जंगल में भाग रही थी वो पूरी तरह से खून में लथपत और बहुत ज्यादा घायल होती है तभी अचानक पीछे से एक आदमी उस कार में है और अपनी फ्रेंड्स क्लेर और रोस को केंपिंग ट्रिप के लिए पिक करने जा रही है फिर वो तीनों अपनी एक और फ्रेंड्स सारा के घर पर जाते हैं जहां पर क्लेर और एना रोस को उसे लेने जाने को कहते हैं सारा और रोस बच्पन के दोस्ते और हाली म सारा का ब्रेक अप हुआ था जिससे कि वो इस ट्रिप पर नहीं जाना चाहती थी और उन्हें जाने के लिए मना कर देती है लेकिन रोज सारा को कन्वेंस करके उसे अपने साथ में ट्रिप पर ले आती है नेक्स्ट सीन में वही आदमी एना की लाश को गसीट कर ले जाता है और उसके पेरों को रस्ति से बांद कर उसे उल्टा लटका देता है और फिर वो उसके दोनों हाथ के पंजों को कार देता है जिसके बाद में मूवी वापिस से प्रेजन टाइम में आती है यहाँ पर चारों लड़किया रास्ते में है और यह सभी बहुत इंजोई कर रहे है वे सभी लोग जंगल में एंटर होते हैं और एना कार को ड्राइव कर रही थी उसका ध्यान मेप पर होता है और तभी वहाँ पर अचानक रास्ते में एक जर्मन लड़का एरिक आ जाता है जिससे कार से टकर होने ही वाली थी लेकिन वो जिसे तेसे बच जाता है एरिक को ज़्यादा चोटे नहीं आती वो जल्दी उट जाता है और क्लेर उससे थोड़ा फलर्ट करती है जिसके बाद में वे लोग वहाँ से चले जाते हैं थोड़ी दूर जाने के बाद में ये चारो लड़किया रास्ता भटक जाती है और उन्हें रास्ते में एक आदमी दिखाई देता है जिसे देखकर वे गाड़ी रोग देती है उससे रास्ता पूछने के लिए इस आदमी का नाम फिलिप होता है और वो दिखने में बहुत ज़्यादा खतरनाक लग रहा था वो उन लड़कियों के पास आता है और उन्हें गूरने लगता है रोज को ये सब बड़ा ही अज़िब लग रहा था और वो सब को वहां से जाने के लिए केती है मगर कलेर उससे रास्ता पूछ रही थी और अचानक से उस आदमी के पास से एक मास का तुकला गिर जाता है जिसे ये सब लड़किया नोटिस कर लेती है और जल्दी ही वहां से निकल लेती है फिलिप इन सभी लड़कियों को जाता हुआ देख रहा था और तब ही उसके पीछे से उसका दोस्त सैमुल आता है और ये भी पूरी तरह से खून में लगत था जो कि फिलिप के साथ साथ उन लड़कियों को जाते हुए देखने लगता है और फिर थोड़ी देर के बाद में चारों लड़किया केनेडियन वूर्ट्स के स्टार्टिंग पॉइंट पर पहुच जाती है सब कार में से अपना सामान और टेंट निकालते हैं और जंगल के अंदर जाने लगते हैं थोड़ी दूर चलने पर एना क्लेर को एक दम से रोकती है और बताती है कि वो अभी अभी एक ट्रेप के उपर पेर रखने वाली थी उस ट्रेप के उपर एक कपले की निशानी होती है जिससे की एना समझ जाती है कि यहाँ पर ट्रेप लगा हुआ है जिसके बाद में वे सबी उस ट्रेप को एग्नोर करके आगे निकल जाते हैं और फिलिप और सेमॉल भी उनका पीछा करते रहते हैं फिर काफी दिर तक चलने के बाद में चारो लड़किया अपने केंपिंग पॉइंट पर बहुच जाती है सारा एना के किसी बात से नाराज होकर वहाँ से चली जाती है और रोज उसके पीछे पीछे जाती है कलेर और एना टेंट लगाने लगते हैं और सारा तालाब में स्विम करके बाहर आती है जिसके बाद में वो रोज के साथ में बियर पीने लगती है तब ही हमें पता चलता है कि सारा प्रेगनेंट है और उसका अभी अभी ब्रेक अप भी हुआ था और वो रोज से कहती है कि वो ये बात किसी को भी न बताए जिसके बाद में वे दोनों वापस चले जाते हैं लेकिन उन्हें ये नहीं पता था कि फिलिप और सेमुल वही पर हैं जो कि उन्हें दूर से देख रहे थे रात होने पर चारों लड़किया बॉनफायर के पास में इंजोय कर रही थी और क्लेर सभी के फोटोस क्लिक कर रही थी और उस साइड में रखा हुआ पानी पीने जाती है तब ही फ्लेश चमकता है और उससे अपने ठीक सामने फिलिप खड़ावा दिखाई देता है वो चिला कर बाकी सब के पास आती है और उन्हें ये बताती है कि अभी अभी उसने उससी आदमी को देखा है जिससे कि उन्होंने रास्ता पूछा था और फिर सब लड़किया टॉच लेकर देखने जाती है पर उन्हें वहाँ पर कोई भी चीज नहीं दिखाई देती है वे सभी वापस आते हैं और फिर सो जाते हैं अगले दिन उठकर सब टेंड से बाहर आते हैं और तालब में नहने के लिए चले जाते हैं और दूसरी तर उसे वहाँ से कुछ इसमेल आती है और वो जब देखने जाती है तो फिसल जाती है वो देखती है कि पेड के पास में बहुत सारा ताजा-ताजा खून पड़ा हुआ है और वो बहुत ज़्यादा डर जाती है और चिल्लाने लगती है एना की आवास सुनकर बाकी की लड़क ति और तब ही उसे केमरे के सामने फिल्प खड़ावा दिखाई दिखाई देता है जो कि केमरे के थ्रु टूर् कलेर की आख में एक तीर मार देता है और कलेर वही जमीन हैं मगर फिलिप उनके सामने आ जाता है रोज उसके मूपर मारती है जिससे की वो गिर जाता है और दोनों वहां से भाग जाती है जिसके बाद सेमुल रोज के पेर पर गोली मार देता है जिससे की वो गिर जाती है सेमुल सारा पर भी गोलिया चलाता है लेकिन वो बच जाती और वहां से भाग जाती है यहां पर क्लेर अभी भी जमीन पर पड़ी हुई थी और वह दर्द में पड़ी हुई थी उसकी आखों के आर पार फिलिप का लगाया हुआ तीर गुसा हुआ था जिसके बार में फिलिप उसके पास जाता है और उसकी आख से उस तीर को निकाल ले तीर के साथ साथ क्लेर की आँख भी भार आ जाती है जिसे की फिलिप खा लेता है और फिर फिलिप सारा का पीछा करने निकलता है सारा बहुत देर तक भागने के बार में एक गुफा में पहुच जाती है जहां पर बहुत ज़्यादा अंदेरा होता है वो वहाँ पर पड़ा हुआ एक लकड़ी का तुकड़ा उठा लेती है और फिलिप उसका पीछा करते करते गुफा में घुज जाता है और उसके पास पहुछते ही सारा उसे लकड़ी से मार देती है जिससे कि वो भयोश हो जाता है और सारा गुफा से बाहर आ जाती है और फिर थोड़ी दूर भागते भागते सारा एक पेट से जाकर टकरा जाती है और वो वहीं पर ब्योश जाती है और जब सारा को होश आता है तो यह देखती है कि रोज एक पेट से बंदी हुई है और एना भी वहाँ पर मौझूद है जिसके पास में सेमुल जाता है और वो एना का बड़ी बेहरेमी से रेप करता है जिसे देखने के बाद में सारा जोड़ जोड़ से चिलाने लगती है और फिर एना का रेप करने के बाद में सेमुल एना के पेट में चाको गुसा कर उसे मार डालता है फिर नेक्स्ट सीन में हमें देखते हैं कि सारा के पास में फिलिप आता है और उसके बाल पकड़कर उसका सीर पेड़ पर मारने लगता है और फिर वो उसका रेप करने के लिए आता है फिलिप सारा की तरफ बड़ी रहा था सेमुल एना की लाश को ले जाकर एक बेग में डाल देता है वो लड़कियों के टेंट में जाकर उनका रखा हुआ सामान देखने लगता है सेमुल को एक दम से पीछे से कुछ आवाज आती है जिसे देखने के लिए वो वहाँ पर चला जाता है और तभी सारा रोस के पास आत करता है तब ही सारा उसकी गन उठाकर उसके पीछे आकर खड़ी हो जाती है लेकिन उसे गन चलाना नहीं आती थी ये देखने के बार में सेमुल उसके पास आने लगता है लेकिन एक दम से उससे गन चल जाती है और सेमुल को लग जाती है सारा सेमुल के उपर दो गोलिया पा रही थी क्योंकि उसके पेर में गोली लगी हुई थी और फिर सारा उसके पेर से गोली निकालने की कोशिश करती है जिससे की रोज महीं पर भ्योश हो जाती है और फिर सारा उसे अपनी पीट पर उठा कर जंगल के रास्ते अपनी कार तक ले आती है सारा रोज को जैसे ही कार में बिठाती है कि तब ही वहाँ पर सेमॉल आ जाता है और सारा के उपर गोल्या चलाने लगता है लेकिन रोज जैसे तेसे बच जाती है और वो सारा को पीछे कार में बिठाती है और वहाँ से निकल जाती है Samuel से बचने के लिए रोज गाड़ी बहुत तेज चला रही थी और तबी अचानक सामने से वही जर्मन ललका एरिक आ जाता है जिसे की टक्कर होने ही वाली थी लेकिन जैसे तेज से रोज एरिक को टक्कर होने से बचा लेती है और उसकी कार का एक्सिडेंट हो जाता है फिर Eric आकर उन्हें कार से बाहर निकालने की कोशिश करता है और उसे सामने से एक और कार आती हुई नजर आती है जिससे की वो मदद मागने जाता है लेकिन उस कार में Samuel होता है Samuel कार से बाहर आकर Eric को मा डालता है और इतने में रोज महां से भाग कर वापिस जंगल में चली जाती है वो रोज का पीछा करता है और थोड़ी दूर जाकर रोज गिर जाती है जिसका फाइदा उठा कर सेमॉल रोज के पास आता है लेकिन वो ठीक उसी तरह के ट्रेप में फस जाता है जैसा कि इन गल्स को पहले जंगल में मिला था रोज को ट्रेप के ऊपर से कपले का निशान मिल जाता है जैसा कि एना ने उसे बताया था और सेमॉल को उस ट्रेप में फसाने के लिए वो जान बूच कर वहाँ पर गिरी थी जिसके बाद में हम यह देखते हैं कि सेमॉल अभी भी उसे ट्रेप में फसा हुआ है और उसे मही छोड़कर रोज जंगल से बाहर निकलती है सारा के पास में आती है और दोनों हग करते हैं दोनों सही सलामत उस जंगल से बाहर आते हैं और सेमुल की कार में बेट कर वापस से अपने शेर के तरफ लोड जाते हैं जिसके बार में ये मूवी यह पर एंड हो जाती है दोस्तों ये मूवी चार गल्स की है और इन में से एक लड़की अपने ब्रोकन रिलेशन्शिप और परसनल मेटर से ओरकम करने के लिए इन लड़कियों के साथ में केंपिंग करने के लिए इस ट्रिप पर आई हुए थे जिनका सामना दो साइकोपात इनसान से होता है और ये मैन हंटर होते हैं जो कि जंगल में आने वाले लोगों को मर डलते हैं और उनका मीड भी खाते हैं लेकिन रोज और सारा जैसे तेसर बचकर वापस आते हैं और इनने अपने लाइफ की वेल्यू पता लगती है तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा लाइक और कमेंट करके ज़रूर बताईएगा और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेजेगा क्योंकि मैं जल्दी जल्दी इस चैनल पर वीडियो डालता हूँ